हाय फ्रेंड्स, राधे राधे। कैसे हो आप सभी? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे, अपनी अपनी ज़िंदगी में एकदम मस्त होंगे। आप सबका स्वागत है मेरे न्यू ब्लॉग में। तो अभी हो रहा है मॉर्निंग का टाइम, तो मेरा ब्लॉग मॉर्निंग से ही स्टार्ट हो रहा है। तो अभी लगभग हो रहा है टाइम नौ बज गया है, कम से कम नौ ही बज रहा है अभी। तो मेरा हो गया है ब्लॉग अभी स्टार्ट और हम लोगों का ब्रेकफास्ट हो गया मॉर्निंग में। आज मैंने ब्रेकफास्ट का वीडियो नहीं बनाया, आज मैं भूल गई, पता नहीं निकल गया दिमाग से। आज वैसे मैंने ब्रेकफास्ट में सिंपल पराठे बनाए थे। तो हम सभी का हो गया ब्रेकफास्ट और अब मैं इसको काट लेती हूँ कद्दू को। इसको काशी फल भी बोलते हैं हम, लेकिन कद्दू भी बोलते हैं, लेकिन हमारे यहाँ पर सभी काशी फल ही इसको बोलते हैं। तो इसको काशी फल को मैं अब काट लेती हूँ। एकदम कितना अच्छा आया, एकदम ग्रीन ग्रीन, बहुत अच्छा काशी फल था। तो इसको मैं कट कर लेती हूँ और इसके ज़्यादा मोटे पीस नहीं करूँगी, छोटे छोटे करूँगी ताकि ये अच्छे से हो जाए और इसका सब्ज़ी बहुत अच्छा बनता है। तो ये एकदम ग्रीन ग्रीन है, तो मेरा मन कर रहा था इसको बनाने का। फिर जितना टाइम होता तो और ये पीला पीला सा पड़ जाता इसका छिलका। तो मैंने सोचा इसको आज ही बना लेती हूँ, ये अभी मॉर्निंग में ही लेके आए थे। तो अब मैं इसको कट कर लेती हूँ। तो मेरा और कद्दू को मैंने अच्छे से काट लिया है और उसके लिए मैंने काटा है टमाटर और प्याज। प्याज मतलब थोड़ा मोटा मोटा काटा है इसके लिए। नहना प्याज इसमें अच्छा नहीं लगता है, थोड़ा जैसे मोटा मोटा काटते हैं इसमें दिखाई दे, तो मैंने ऐसा ही प्याज काटा है। जब सब्ज़ी बनने के बाद उसमें थोड़ा थोड़ी प्याज दिखे तो मैंने इस वजह से थोड़ा प्याज को मोटा ही काटा है। तो मेरा अच्छे से प्याज भुन गया। तो अब मैं इसमें डाल देती हूँ टमाटर। मैंने एक टमाटर लिया है और आधा के जी मेरा काशी फल है, तो एक टमाटर लिया है और दो मैंने प्याज लिया है। तो इन सबको काटने के बाद अच्छे से कर लेती हूँ इनकी भुनाई। और इसको मैंने मेथी में मतलब मेथी दाना डाला है पहले, फिर प्याज डाला है, फिर टमाटर। एकदम सिंपल तरीके से बनाऊंगी बिना मसाले के, बहुत अच्छी बनती है ये सब्ज़ी। मसाले डाल के मुझे इतना टेस्ट नहीं आता, लेकिन बिना मसाले की भी अच्छी बनती है। इस वजह से मैं इसको बिल्कुल सिंपल तरीके से बना रही हूँ। और मैंने जो कद्दू कट किया था वो भी ऐड कर दिया है। मेरे मसाले अच्छे से भुन गए हैं और इसमें जो भी मतलब मिर्च नमक जो भी है मसाला, वो सब कुछ मैंने इसमें ऐड कर दिया है, हल्दी वगैरह। तो अब मैं इसको अच्छे से कर देती हूँ मिक्स और फिर इसको ढक दूँगी ताकि जी अच्छे से बन जाए स्लो गैस पे। और इसको मीडियम या स्लो गैस पे ही बनाना पड़ता है क्योंकि इसको हाई फ्लेम पे करेंगे तो ये जल जाएगा क्योंकि ये पानी भी छोड़ता है। तो इस वजह से मैंने इसको कर दिया है मीडियम, एकदम ढक के छोड़ दिया है। कद्दू तो मैंने बनने के लिए छोड़ दिया है और बच्चे भी जग गए हैं तो मैंने सोचा इस बेडशीट को भी सही कर देती हूँ क्योंकि बच्चे थोड़ा लेट जगते हैं तो बेडशीट में बाद में ही सही करती हूँ। और इधर अभी हल्का हल्का ठंडी भी है तो इस वजह से मैंने सिंगल कमर मतलब निकाल रखे हैं। वैसे ठंडी तो नहीं है, लेकिन मॉर्निंग के टाइम में इधर थोड़ा ठंडा ठंडा सा लगता है तो अभी ये बहुत पतले वाले कम्बल हैं तो इनको तो मैं निकाल के ही रखती हूँ गर्मियों में। मतलब ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो इनको यूज़ नहीं करते, लेकिन मॉर्निंग के टाइम पर यहाँ पर बहुत हवा चलता है, एकदम ठंडा मौसम हो जाता है। तो फिर ये हल्के वाले कंबल अभी मैंने निकाल के रखे हैं, ये अभी मैंने बॉक्स में नहीं डाले हैं और मैं इस बेडशीट को कर देती हूँ अच्छे से सही। और बच्चे सोते हैं, फिर जब सोने के बाद मतलब जब जगते हैं तो वो थोड़ी देर इस बेड पर ही खेलते हैं तो बेडशीट और ख़राब हो जाता है। तो इस वजह से बच्चे भी जग गए, अब बच्चे भी उधर दूसरे वाले रूम में खेल रहे हैं तो मैंने सोचा तब तक मैं ये वाला बेडशीट सही कर देती हूँ। तो मेरा बेडशीट भी हो गया सही। और मैंने बेडरूम का बेडशीट तो अच्छे से कर दिया सेट और अब मैं आ गई फिर से किचन में और किचन में जो ये बर्तन स्टैंड है, वैसे तो मैं इस पर नीचे नीचे डेली कपड़ा मार देती हूँ, लेकिन जो ऊपर वाला है इसमें एक दो दिन पीछे मारती हूँ। तो ऐसे सारे बर्तन रखे हुए हैं, सारे बर्तनों को हटा के मैं एक बार और अच्छे से कपड़ा मार देती हूँ ताकि थोड़ा बहुत डस्ट वगैरह रहता है तो वो निकल जाए। वैसे तो कुछ निकलता नहीं है, लेकिन फिर भी ऐसा लगता है कुछ हो ना, डेली साफ़ होता रहता है। तो आज मैंने इस ऊपर वाले को भी साफ़ कर दिया है। वैसे नीचे वाले तो हो ही जाते हैं, ऊपर वाला मैं एक दो दिन छोड़ के करती हूँ, लेकिन कपड़ा मैं स्टैंड पर डेली मारती हूँ क्योंकि थोड़ा बहुत पानी रह जाता है बर्तनों से तो मुझे अच्छा नहीं लगता गीला गीला सा। तो इस वजह से बर्तन स्टैंड मुझे एकदम सूखा ही अच्छा लगता है। तो इस वजह से मैं इस पर कपड़ा मारती रहती हूँ जहाँ पर भी मुझे गीला रखेगा। वैसे तो मैं बर्तनों को हमेशा मतलब पानी निकल जाए तभी स्टैंड पर लगाती हूँ, गीला नहीं लगाती। बाई चांस कभी लगा भी दूँ, थोड़ा बहुत पानी रह जाता है जैसे तो उनको मैं तुरंत उस पानी को तुरंत मैं कपड़े से ही पोंछ देती हूँ। तो इधर मैं अच्छे से कर लेती हूँ अपने इस बर्तन स्टैंड को साफ़। कुछ ना कुछ मतलब सैटरडे संडे को और ज़्यादा हो जाता है, निकलता ही रहता है। तो कल मैंने अपने डब्बे वगैरह साफ़ किए थे किचन के और आज ये स्टैंड मतलब स्टैंड जो होता है ना, वैसे तो इस पर डेली ही कपड़ा मरता है, लेकिन आज और थोड़ा अच्छे से कर देती हूँ। और जो मेरा स्टैंड भी साफ़ हो गया, फिर मैं दोबारा से किचन में ही हूँ अभी, किचन से गई नहीं बाहर। तो मैंने सोचा अभी तब तक सब्ज़ी बन रही है, तब तक मैं रायता भी बना देती हूँ। तो आज मैंने सिंपल रायता बनाया है बूंदी वाला।
तो ये दही रखा था मेरा कल का तो इसका ही बनाया है। एकदम सिंपल रायता और मैं धनिया भी सब्ज़ी के लिए साफ़ करके रख लिया है। अब धनिया भी डालूँगी सब्ज़ी में। अब सब्ज़ी को देखती हूँ सब्ज़ी बनी है या नहीं अभी, क्योंकि सब्ज़ी को मैंने स्लो गैस पे छोड़ दिया है बनने के लिए। वो थोड़ा बहुत पानी भी छोड़ती है तो आराम से बनती रहेगी। और इसमें पानी मैंने बिल्कुल भी नहीं किया है, क्योंकि पानी करेंगे तो अच्छी सब्ज़ी नहीं बनेगी, क्योंकि काशी फल है जो अभी कच्चा है, पका हुआ नहीं है, पका हुआ रहता है तो उसमें थोड़ा बहुत पानी कर दो। ये तो बिल्कुल कच्चा था तो इस वजह से मैंने इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं किया है। बस मैं इसको ऐसे ही बना रही हूँ। और लगभग मेरी सब्ज़ी बनने पे आ गई है तो इधर मैंने सब्ज़ी को अच्छे से और चला दिया है ताकि वो लगे ना। ये वाली सब्ज़ी लगती भी बहुत जल्दी है क्योंकि ये कम सब्ज़ी रहती है और मतलब ये बिना पानी की बनती है तो इस वजह से ये लगती भी बहुत जल्दी है। तो इसमें मैंने पानी तो बिल्कुल भी नहीं किया है, बस इसको स्लो गैस पे मैं बनने के लिए मैंने छोड़ दिया है और ये भी मतलब बन ही गई है लगभग। तो मैंने जो धनिया पत्ता था वो साफ़ किया था, उसको भी अच्छे से वॉश करके इसमें डालूँगी। तो मैं धनिया पत्ते को कर लेती हूँ अच्छे से वॉश इसमें डालने के लिए। और इसमें मैं मतलब नींबू भी डालूँगी, मेरे पास नींबू भी रखे हुए हैं। अभी नींबू मतलब ज़्यादा रस वाले नहीं आ रहे हैं, बस ऐसे ही दो मतलब छोटे छोटे मैंने नींबू लिए हैं। वैसे टमाटर भी डाला हुआ है मैंने इसमें और नींबू भी डाल देती हूँ तो इससे थोड़ा खट्टा खट्टा सब्ज़ी हो जाएगा। जो मतलब खट्टा खट्टा सब्ज़ी होता है मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो इधर मेरा सब्ज़ी भी हो गया रेडी और देखिए कितना अच्छा कलर आया एकदम मतलब जो घुली नहीं है। मतलब जो पकी हुई सब काशी फल होता है उसकी सब्ज़ी कभी कभी घुल भी जाती है, लेकिन इसकी बिल्कुल भी नहीं घुली है, एकदम अलग अलग हो गई।
मैं नहा भी ली और हम सबने खाना भी खा लिया। आज मैंने बाल भी धुला है तो अभी बाल अभी मेरा गीला है तो इसको अभी मैं थोड़ा धूप में सुखाऊँगी। वैसे धूप में बैठा तो नहीं जा रहा, लेकिन जो बालकनी है ना, उसमें धूप थोड़ा कम कम आता है तो मैं बैठूँगी अभी बालकनी में और मिलते हैं आपको अगले वीडियो में। अगर आप लोगों को ये ब्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Bye bye friends, Radhe Radhe.
अरे अरे बाय बाय देखो सांप आ गया।
सांप आ गया नमन का।
आज मेरी घड़ी आएगी भैया मेरे फाइव नंबर के पास आएगी।
अभी नहीं आ रही, फाइव डेज़ बाद आएगी, फाइव नंबर के।
फाइव डेज़ बाद आएगी फाइव नंबर बाद आएगी।
हाँ बाय बाय कर दो।
Bye bye tata good night bless you.
देखिए फ्रेंड्स, हमारे दोनों बच्चे कैसे खेल रहे हैं। जब एक बड़ा बच्चा होता है फिर छोटा होता है तो थोड़ा बहुत तो संभाल ही लेता है बड़ा बच्चा। तो इधर नमन खिला रहा है बाबू को, ऐसे बड़े अच्छे से खिलाता है उसको। और अब तो कैमरा ऑन हो गया तो शरारत हो गया उसका।
देखो गोल गोल अंडा पानी का डंडा।
नमन आवाज़ मत करो बाबू इतना, बाबू गिर जाएगा। तो इधर दोनों भाइयों का चल रहा है मस्ती।
छू।
जब मैं कोई काम करती हूँ तो बड़े अच्छे से खिलाता है, एकदम देखता रहेगा उसको, कहीं लगने भी नहीं देगा। तो इधर दोनों भाइयों का चल रहा है मस्ती। हेलो करो।
हेलो। लड़े सोले सो।